Friends, so today we will study about our fourth chapter of science, class 7th, heat. So it's our part 2. So let's start. हम लोग पूरा क्लिनिकल थर्मामीटर के बारे में पढ़ चुके हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में सेंड कर दूँगी, तो आप मेरा पार्ट वन चैप्टर फोर का देख सकते हैं और आप क्लिनिकल थर्मामीटर के बारे में बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। अब हम लोग पढ़ते हैं लेबोरेटरी थर्मामीटर के बारे में। How do we measure the temperature of other objects? कैसे हम मेज़र कर सकते हैं दूसरे टम मतलब कि दूसरे ऑब्जेक्ट्स का टेम्परेचर? इस पर्पस के लिए जो है दूसरे थर्मामीटर्स हैं। जो एक थर्मामीटर है, one such thermometer is known as the laboratory thermometer. तो लेबोरेटरी थर्मामीटर से हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट के टेम्परेचर को मेज़र कर सकते हैं। अब यहाँ पे है कि आपकी टीचर मतलब आपको शो करेगी इस थर्मामीटर को। अब देखो आप इसे केयरफुली और नोट करो, हाईएस्ट और लोएस्ट टेम्परेचर जो कि ये मेज़र कर सकता है। और जो रेंज है ना लेबोरेटरी थर्मामीटर की, वो जनरली होती है माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से one hundred ten degree Celsius, minus ten degree Celsius से वन हंड्रेड टेन डिग्री सेल्सियस तक की रेंज होती है। अब देखें जैसे कि फिगर फोर पॉइंट फोर में दे रखा है, अभी मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें, ये रहा लेबोरेटरी थर्मामीटर है, इसकी रेंज आप देख सकते हैं वन हंड्रेड टेन तक की है, माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से। तो अब हम लोग पढ़ते हैं। देखिए, also as you did in the case of clinical thermometer, मतलब जैसे कि आपने किया है ना क्लिनिकल थर्मामीटर के केस में, और वैसा ही आपको इसमें भी करना है और आपको फाइंड आउट करना है कि कितने स्मॉल डिवीजन्स ये थर्मामीटर रीड करता है, और इस इंफॉर्मेशन की ज़रूरत आपको पड़ेगी जब आप इस थर्मामीटर को करेक्टली रीड करोगे। अब हम लोग सीखते हैं कैसे जो है थर्मामीटर, इस थर्मामीटर को इसका इस्तेमाल किया जाता है। पहले हम लोग ये वाला बॉक्स देख लेते हैं। तो डिफरेंट टाइप्स के जो है थर्मामीटर्स होते हैं इस्तेमाल करने के डिफरेंट पर्पसेस के लिए जो है अलग-अलग थर्मामीटर्स होते हैं, मतलब इस्तेमाल होते हैं अलग-अलग पर्पसेस के लिए अलग-अलग थर्मामीटर्स इस्तेमाल होते हैं। जो मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर होता है ना प्रीवियस डे का, मतलब जो कम से ज़्यादा से ज़्यादा और कम से कम जो टेम्परेचर होता है प्रीवियस डे का, पूरे दिन का, वो रिपोर्ट किया जाता है वेदर रिपोर्ट्स में, जो कि मेज़र किया जाता है थर्मामीटर के द्वारा, जिसको हम क्या कहते हैं, मैक्सिमम मिनिमम थर्मामीटर। देखिए अब मैं आपको एक और बार और रिवाइज़ करवा देती हूँ कि मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर पूरे दिन का जो रिपोर्ट किए हो, होता है वेदर रिपोर्ट्स में, वो मेज़र किया जाता है थर्मामीटर के द्वारा, जिसे हम क्या कहते हैं, मैक्सिमम और मिनिमम थर्मी थर्मामीटर। इससे क्या होता है, मैक्सिमम मिनिमम थर्मामीटर से जो है प्रीवियस डे का जो है मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर निकाला जाता है, जो कि वेदर रिपोर्ट्स में रिपोर्ट किया जाता है। अब हम लोग पढ़ते हैं एक्टिविटी। एक्टिविटी 4.4 है। आपको जो है एक कुछ टैप वाटर लेना है बेकर में या फिर मग में और डिप करना है थर्मामीटर को वाटर में, ताकि बल्ब जो है डूब जाए वाटर में, मगर बॉटम्स टच ना करे, मतलब नी, बिल्कुल नीचे उसका जो होगा कंटेनर की साइड्स और नी बॉटम वो ना टच करे, ठीक है। और जो है होल्ड द थर्मामीटर वर्टिकली, आपको कैसे रखना है थर्मामीटर को, वर्टिकली रखना है, ओके, वर्टिकली इस तरीके से रखना है। और जो है ऑब्जर्व करना है आपको, ऑब्जर्व करना है आपको मूवमेंट मरकरी का थर्मामीटर में, जब तक कि मरकरी थ्रीड्स स्टडी ना हो, स्टडी ना हो जाए। मतलब आप ऑब्जर्व करिए मूवमेंट मरकरी का थर्मामीटर में और, और रुकें जब तक मरकरी थ्रीड जो है फिक्स्ड ना हो जाए, मीन्स स्टडी ना हो जाए। अब आप जो है नोट द रीडिंग, अब आपको नोट करनी है रीडिंग को। इस टेम्परे this the this is the temperature of water, ये टेम्परेचर है वाटर का उस टाइम पर। अब आपको कंपेयर करना है टेम्परेचर वाटर का जो कि रिकॉर्ड किया गया है हर स्टूडेंट के द्वारा क्लास में। अब ये देखिए आप इस तरीके से आपको जो है इस तरीके से आपको रखना है तो उसको थर्मामीटर को। और जो है अब हम लोग एक मिनट, ये देखिए, अब देखिए इन एडिशन टू द, ये वाला बॉक्स हम लोग पढ़ रहे हैं। In addition to the precautions to be taken while reading a clinical thermometer, the laboratory thermometer. देखिए मतलब आपको ये सावधानियाँ, मतलब जब आप क्लिनिकल थर्मामीटर या फिर लेबोरेटरी थर्मामीटर को लें तो आप इन सावधानियों का ध्यान रखें। देखिए should be kept upright not tilted, मतलब आपको उसे जो है सीधा रखना रखा जाना चाहिए, हम्म, उसे सीधा रखा जाना चाहिए। Bulb should be surround from all sides by the substance of which is to be measured. Means तो मतलब है कि बल्ब जो है सराउंड होना चाहिए सारी साइड से उस सब्सटेंस के द्वारा, उस सब्सटेंस के द्वारा जो जिसका टेम्परेचर मेज़र हो रहा है। अब देखिए जो बल्ब है should not be touch the surface of the container, मतलब बल्ब जो है नहीं छूना चाहिए, बल्ब मतलब कि टच ना हो, टच नहीं होना चाहिए सरफेस पर कंटेनर की। अब हम लोग पढ़ते हैं इसके बारे में, सॉरी एक्टिविटी 4.5 है। आ, आपको कुछ हॉट वाटर लेना है बेकर में या फिर मग में और डिप करना है थर्मामीटर वाटर में जब तक कि मरकरी थीड जो है स्टडी ना हो जाए, स्टडी ना हो जाए।
और नोट करना है टेम्परेचर को। Now take out the thermometer from water. अब आपको निकाल लेना है थर्मामीटर को वाटर से और ऑब्जर्व करना है सावधानी से, केयरफुली कि क्या होता है। अब अब आप क्या आपने नोटिस किया कि आपने जब मतलब निकाल लिया थर्मामीटर को वाटर के बाहर, जो लेवल था ना मरकरी का वो जो है गिर गया। इसका मतलब कि जो वाटर टेम्परेचर है ना वो सिर्फ रीड हो सकता है जब जो है वाटर में जो है थर्मामीटर होगा तभी वो रीड हो सकता है। अब you may recall that the that while taking your own temperature, मतलब आप रिकॉल, अब आपको याद हो सकता है कि जब आपने अपना टेम्परेचर आप ला, ले रहे थे तो जो है आपको निकालना, मतलब कि you have to take the thermometer out of your mouth, आपको निकालना पड़ा था थर्मामीटर को आपके माउथ के बाहर नोट करने के लिए रीडिंग को। क्या फिर uh, जब आपने मतलब कि जो है यूज़ किया था लेबोरेटरी थर्मामीटर मेज़र करने के लिए आपके बॉडी टेम्परेचर को, obviously it is not convenient to use the laboratory thermometer for this purpose. Obviously ये कन्वीनियंट नहीं है, मतलब ये आसान नहीं है इस्तेमाल करना लेबोरेटरी थर्मामीटर इस पर्पज़ के लिए। क्यों? जो है मरकरी फॉल हो जाती है या फिर राइज हो जाती है क्लिनिकल थर्मामीटर में, मतलब सॉरी मतलब फॉल या फिर राइज क्यों नहीं होती है मरकरी क्लिनिकल थर्मामीटर में जब हम उसे अपने माउथ के बाहर निकाल लेते हैं। अब आप ऑब्जर्व ऑब्जर्व किए क्लिनिकल थर्मामीटर को दोबारा, क्या आप देख सकते हैं एक किंक बल्ब के पास में, और क्या इस, मतलब इस्तेमाल होता है इस किंक का, ये प्रिवेंट करती है, ये रोकती है मरकरी के लेवल को खुद गिरने से रोकती है, और ये लेबोरेटरी थर्मामीटर में नहीं प्रेजेंट होती है, और ये क्लिनिकल थर्मामीटर में जो है किंक होती है इसके पास में। ये देखिए, ये रही किंक बल्ब के पास में। अब ये देखिए, there is a lot of concern over the use of mercury in thermometers. There is a lot of मतलब बहुत ज़्यादा कंसर्न है, मतलब बहुत ज़्यादा इसमें चिंता होती है अगर आप इस्तेमाल करते हैं मरकरी uh, को इस्तेमाल करते हैं थर्मामीटर्स में तो आपको बहुत ज़्यादा चिंता की मतलब बात होती है, बहुत ध्यान रखना पड़ता है। और मरकरी जो है एक जहरीला सब्सटेंस होता है और ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है इसको संभालना अगर थर्मामीटर टूट जाए। ये आज के मतलब इन दिनों जो है डिजिटल थर्मामीटर्स अवेलेबल हैं जिनके पास मरकरी नहीं होती है, मतलब उनमें जो है मरकरी नहीं इस्तेमाल की जाती है। अब हम लोग पढ़ते हैं 4.4 ट्रांसफ़र ऑफ हीट के बारे में। अब देखिए, you might have observed, आपने मतलब ऑब्जर्व किया होगा कि आप जो है कि फ्राइंग पैन जब आप मतलब रखते हो ना फ्लेम पर तो वो हॉट हो जाता है। ये क्यों? It is because the heat passes from the flame flame to the utensil. ये क्यों होता है? क्योंकि जो हीट होती है ना वो पास हो जाती है फ्लेम से, सॉरी फ्लेम से यूटेंसिल्स तक, मतलब अ, मतलब यूटेंसिल मतलब क्या होता है, बर्तन। तो जब पैन रिमूव करते हैं हम लोग फायर से तो जो वो जो है हल्के हल्के कूल डाउन, कूल्स डाउन हो जाता है, मतलब ठंडा हो जाता है। क्यों वो ठंडा हो जाता है? अब देखिए जो हीट होती है ना वो ट्रांसफ़र होती है पैन से उसके आसपास, तो आप समझ सकते हो दोनों केसेस को कि जो हीट होती है वो फ्लो होती है हॉटर ऑब्जेक्ट से कोल्डर ऑब्जेक्ट की तरफ।
Very important that heat जो है हॉटर ऑब्जेक्ट से कोल्डर ऑब्जेक्ट की तरफ हमेशा फ्लो होती है। अब देखिए सारे केसेस में हीट फ्लो होती है हॉटर ऑब्जेक्ट से कोल्डर ऑब्जेक्ट की तरफ। अब हम लोग जो है कैसे हीट फ्लो होती है अब हम लोग इन्वेस्टिगेट करते हैं। अब देखिए एक्टिविटी 4.6 है, ठीक है, रोड और flat strip of metal say of aluminium और आयरन। आपको लेनी है एक रोड मतलब छड़ी या फिर फ्लैट स्ट्रिप लेनी है मेटल की और या फिर एल्यूमिनियम या आयरन की जो है आप कह सकते हैं। तो fix a few small wax pieces on the rod, मतलब आपको फिक्स करने हैं कुछ स्मॉल वैक्स के पीसेस मोम के मतलब रॉड पर इन पीसेस को जो है आपको पास पास रखना है और मतलब इक्वल डिस्टेंस पर रखना है। Clamp the rod to a stand. अब आपको क्लैम्प करना है, रोड को दबाना है, रॉड को स्टैंड के मतलब कि स्टैंड में दबाना है। और if you do not find a stand, अगर आपके पास मतलब नहीं आपको मिल रहा स्टैंड वगैरह, तो आप you can put one end of the rod in between bricks, मतलब आप जो है ब्रिक्स के बीच में भी रॉड का जो है एक सिरा जो है रख सकते हैं। Now heat the other end of the rod and observe. अब आप हीट करिए दूसरा एंड जो है रॉड का और ऑब्जर्व करिए। अब देखिए what happen to the wax pieces, क्या होता है वैक्स के पीसेस का। Do this pieces begin to fall, क्या ये गिरने लगते हैं। Which piece falls, sorry which piece falls the first, कौन सा पीस पहले गिरता है। Do you think that heat is transfer from the end nearest to the flame to the other end, मतलब जो जो हीट होती है ट्रांसफ़र होती है नियरेस्ट एंड से, मतलब जो पास में एंड होता है उस uh, से जो है फ्लेम तक की दूसरे एंड के फ्लेम तक की। हाँ आप देखिए सबसे पहले जो है सबसे पहला गिरेगा ना जो वो सबसे पास है। अब देखिए जो प्रोसेस है ना जिसके द्वारा हीट ट्रांसफ़र होती है हॉटर एंड से कोल्डर एंड तक, मतलब एक हॉटर एंड है जो हॉट है, हाँ अब दूसरा जो इस तरह है जो अदर एंड है वो कोल्ड है, तो जब वहाँ तक की ट्रांसफ़र होती है हीट हॉटर एंड से कोल्डर एंड तक, तो उस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं कंडक्शन। और ये जो है सॉलिड्स में होता है। और जो है जनरली जो हीट ट्रांसफ़र होती है ना कंडक्शन के प्रोसेस के द्वारा वो सॉलिड्स में होती है। अब देखिए do all the substances, हम लोग चलिए पहले एक्टिविटी पढ़ते हैं। एक्टिविटी 4.7, हीट करना है आपको water, heat water in a small pan या फिर बेकर में हीट करो वाटर और कलेक्ट करो कुछ आर्टिकल्स जैसे कि steel spoon, plastic scale, pencil and divider. Dip करना है आपको एक सिरा हर इन आर्टिकल्स का हॉट वाटर में और रुकना है आपको कुछ मिनट्स और टच द अदर एंड और अब आप छुएँ मतलब टच करें दूसरे इनको, जो दूसरा सिरा है उनका, जो मतलब कि जिस इनको आपने इमर्स कर दिया था वाटर में, वो वाला नहीं, जो मतलब जो ऊपर की तरफ़ था उसे आप टच करना और आपको इंटर करना है आपके ऑब्जर्वेशन को टेबल 4.3 में। अब जो मटेरियल है ना, जो एलो करते हैं हीट को पास थ्रू हो, होना ईज़िली जो मतलब जिससे ईज़िली ट्रांसफ़र हो सकती है हीट उसे कहते हैं हम कंडक्टर। मतलब जो है देखिए कंडक्टर क्या होते हैं हम एक बार रिवाइज करते हैं जो मटेरियल जो है मतलब ईज़िली पास थ्रू होने देते हैं हीट को उन्हें हम कहते हैं कंडक्टर्स ऑफ़ हीट। जैसे कि फॉर एग्जांपल एल्यूमिनियम, आयरन और कॉपर जो मटेरियल्स नहीं एलो करते हैं हीट को मतलब आसानी से नहीं पास थ्रू होने देते हैं, वो पुअर कंडक्टर्स होते हैं हीट के। जैसे कि प्लास्टिक हो गया, वुड हो गई, और जो पुअर कंडक्टर्स होते हैं ना, उन्हें हम जो है इंसुलेटर्स कहते हैं। और जो वाटर और एयर है ना, वो पुअर कंडक्टर्स हैं हीट के। तो कैसे जो है हीट ट्रांसफ़र होती है? हीट ट्रांसफ़र जो है कैसे यहाँ पे प्लेस लेती है इन सब्सटेंसेस में हम लोग फाइंड आउट करते हैं। टेक अ राउंड बॉटम कुछ है मतलब एक फ्लास्क मतलब क्या होता है बॉटल ले लेनी है और जो है अगर आपके पास फ्लास्क अवेलेबल नहीं है तो आप बेकर का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिल करना है आपको टू थर्ड वाटर के साथ में और place it on a tripod आपको प्लेस करना है उसे ट्रिपॉड पर। और जो है आपको कुछ अरेंजमेंट्स बनाने हैं प्लेस करने के लिए फ्लास्क को उस वे में जिसमें आप उसे हीट कर सकते हैं, ताकि मतलब आप उसे के नीचे एक कैंडल भी रख सकें और उसे हीट कर सकें, ऐसा वे बनाना है। Wait till the water in the flask is still, जब तक मतलब सारा पानी जो है उसमें से चला ना जाए, जब तक आपको, जब तक उसमें जितना पानी रहता, अगर रहता है पानी तो आप उस रुकें। और place a crystal of potassium permanganate at the bottom of the flask gently using a straw. आपको जो है ना प्लेस करना है क्रिस्टल पोटेशियम परमैंगनेट का नीचे फ्लास्क के धीरे से धीरे से जो है प्याल का उपयोग करके। नाउ हीट द वाटर, आपको हीट करना है वाटर को प्लेस करके कैंडल के द्वारा क्रिस्टल के नीचे। अब आप लिखो अपना ऑब्जर्वेशन आपकी नोटबुक में एंड ऑल्सो आपको मतलब पिक्चर भी ड्रा करनी है कि आपने मतलब क्या आपने ऑब्जर्व किया। फिगर 4.9 में हम्म, जब water when water is heated the water near the flame gets hot, मतलब जब वाटर को आपने हीट किया तो जो है वाटर जो है का जो फ्लेम, वाटर के पास जो फ्लेम था ना वो हॉट हो गया।
जो वाटर था ना फ्लेम के पास में वो हॉट हो गया। हॉट वाटर उठ गया ऊपर की तरफ और जो कोल्ड वाटर था साइड से वो नीचे की तरफ आ गया। हम्म, और जो है ये जो वाटर है also gets hot and rise, मतलब ये वाटर भी गर्म हो जाएगा और ऊपर की तरफ उठ जाएगा। Water from the sides move moves down, और जो वाटर है साइड से वो नीचे चला जाएगा। और ये प्रोसेस कंटिन्यूस, मतलब जो प्रोसेस होता है जिसमें कि जो है पूरा होल वाटर जब हीट हो जाए, ये मोड जो होता है ना ट्रांसफ़र होने का, हीट के ट्रांसफ़र होने का, वो होता है convection. How does the heat travel in the air, कैसे हीट जो है ट्रेवल होती है एयर में, अ, किस डायरेक्शन में जो है स्मोक जाता है, ऊपर की तरफ जाता है ना। जो एयर नियर द हीट, जो एयर है ना हीट के पास में जो मतलब, और जो सोर्स है मतलब जितना भी मतलब एयर है हीट के पास में, हीट के सोर्स के पास में, वो हॉट हो जाएगी और उठ जाएगी। और जो एयर है वो सारे साइड से आती है फिर और प्लेस ले लेती है वहाँ पे। इस वे में जो एयर होती है वो हीट हो जाती है और जो फॉलोइंग एक्टिविटी है वो कंफर्म करती है इस आइडिया को। तो कन्वेक्शन क्या होता है, जिसमें पूरा सारा पूरा होल वाटर जो है हीट हो जाता है। इस, इस मोड को जो है ट्रांसफ़र होने के मतलब एक आपने यूटेंसिल में किसी भी आपने फ्लास्क में मतलब रखा उसको, हम्म, देखिए इस तरीके से, ये देखिए फ्लास्क में आपने रखा, आपके पास जो है स्टैंड नहीं है तो आप जो है सॉरी मतलब जो है आपने ये लिया, इसका अरेंजमेंट बनाया रखने का, फिर इसके नीचे एक कैंडल रखी। जब पूरा वाटर आपका हीट हो जाएगा तो इसे हम प्रोसेस को कहते हैं, मतलब हीट ट्रांसफ़र हो रही है ना, सारा वाटर हीट हो गया, तो ये हो प्रोसेस के द्वारा होता है। ये किस प्रोसेस के द्वारा होता है, कन्वेक्शन के प्रोसेस के द्वारा होता है। आप देखिए एक्टिविटी 4.9 है, लाइट अ कैंडल, आपको लाइट का मतलब कैंडल को जलाना है कि one hand above the flame, मतलब एक आपको हैंड जो है फ्लेम के ऊपर रखना है और एक हैंड जो है साइड में रखना है फ्लेम के, साइड पर रखना है फ्लेम के। Do your hands feel equally hot, क्या आपकी हैंड्स जो है इक्वली बराबर से गर्म फील कर रहे हैं? इफ़ नॉट, अगर नहीं, विच हैंड फील हॉटर, तो कौन सा, uh, जो है, है हॉटर, हॉट जो है मतलब सॉरी हॉटर जो है फील हो रहा है आपको हैंड, और क्यों? बी केयरफुल, मतलब सावधान रहिए हैंड को रखते हुए सेफ डिस्टेंस पर फ्लेम से, ताकि आपके जो है जल ना जाए। अब देखिए नोटिस करो टुवर्ड्स द टॉप, टॉप पर जो एयर है हीट हो रही है कन्वेक्शन के द्वारा, therefore the hand above the flame feels hot, जो मतलब इसलिए जो हैंड है हमारा ऊपर की तरफ है ना फ्लेम के, वो हॉट फील करेगा। ऑन द साइड्स, साइड्स पर हाउएवर जो यहाँ पे नो कन्वेक्शन नहीं है और एयर नहीं फील हो रही है तो as hot as at the top, मतलब कि है, यहाँ पे कोई एयर नहीं है तो इसलिए जो है एयर जो है नहीं मतलब हॉट हमें नहीं फील होगा टॉप पर। जैसा मतलब टॉप पर हो रहा है वैसा नहीं होगा फील। तो जो पीपल हैं वो रह रहे हैं कोस्टल एरियाज़ में एक्सपीरियंस करते हैं इंटरेस्टिंग फेनोमेना को दिन के दौरान और लैंड जो है हीट हो जाता है फास्टर वाटर के साथ से, से कम के कंपैरिजन में। जो एयर है ना लैंड के ऊपर वो हॉट हो जाती है और उठ जाती है। जो कूलर एयर होती है सी से वो रश रश सी रशेज से जो होती है कूलर एयर लैंड के टूवर्ड्स वो वहाँ पे प्लेस ले लेती है। और जो वार्म एयर होती है ना लैंड से वो मूव हो जा लैंड सॉरी देखिए जो the warm air from the land जो वार्म एयर होती है ना लैंड से सी की तरफ़ वो कंप्लीट साइकिल होती है। जो एयर होती है ना सी से उसे हम कहते हैं सी ब्रीज। ये देखिए मैं आपको इस फिगर से समझाती हूँ, देखें। ये देखिए ये डे टाइम है, ठीक है। डे टाइम में क्या होती है, सी ब्रीज होती है। इधर हमारा जो मतलब जो लैंड होता है ना वो जो है हमारे सी के कंपैरिजन में जो है ओशन के कंपैरिजन में जल्दी गर्म हो जाता है। तो इसलिए जो हॉट एयर होती है वो राइज अप ऊपर की तरफ़ उठ जाती है। तो जो यहाँ पर से सी की तरफ़ से ठंडी हवा आती है वो यहाँ पे आ जाती है, तो इसे हम कहते हैं सी ब्रीज़। देखिए जो नाइट टाइम में क्या होती है, हमारी लैंड ब्रीज़ होती है। जो हमारा मतलब देखिए लैंड जो है हमारा सी के कंपैरिजन में, वाटर के कंपैरिजन में जो है जल्दी ठंडा होता है और जल्दी गर्म होता है। तो नाइट टाइम क्या होती है, लैंड ब्रीज़ होती है, तो लैंड जो है जल्दी ठंडा हो जाता है और जो है सी गर्म होता है जल्दी। तो इसलिए जो मतलब गर्म एयर होती है वाटर से वो उठ जाती है ऊपर की तरफ, और जो हमारे लैंड की तरफ के ऊपर जो ठंडी एयर होती है जब वो उठ जाती है, सी की एयर गर्म हवा उठ जाती है, तो जो लैंड से जो है कोल्ड एयर कोल्ड एयर जो होती है वो इधर आ जाती है, सी की तरफ प्लेस ले लेती है। तो इसे कहते हैं हम लैंड ब्रीज़। तो अब आप आराम से समझ गए होंगे कि जब दिन के समय क्या होता है, हॉट होता है हमारा लैंड जल्दी हमारे कम वाटर के कंपैरिजन में, और जब हॉट एयर जो है उड़ जाते मतलब उड़ जाती है ऊपर की तरफ तो कोल्ड एयर जो है आ जाती है सी से लैंड की तरफ। तो इसे क्या कहते हैं हम, सी ब्रीज़। सी से लैंड की तरफ मूव हो रही है। और नाइट टाइम क्या होता है, जो हमारी वो होता है ना लैंड लैंड जल्दी लैंड देखिए लैंड जल्दी ठंडा हो जाता है और और जो है वाटर हल्के हल्के गर्म होता है, तो जो गर्म हवा जब ऊपर की तरफ उठ जाती है तो कोल्ड एयर जो कोल्ड एयर होती है वो इधर की तरफ आ जाती है, लैंड से सी की तरफ आती है, तो इसलिए इसका नाम क्या है, लैंड ब्रीज़। तब आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि लैंड ब्रीज़ क्या होती है और सी ब्रीज़ क्या होती है।
अब देखिए from the sun heat comes जो मतलब सन से जब हीट आती है हमारे पास अनदर प्रोसेस से, जिसका, जिसे हम किसके नाम से जानते हैं? Radiation trans the transfer of heat by radiation जो ट्रांसफ़र होती है ना हीट रेडिएशन के द्वारा, उसे कोई भी जो है मीडियम नहीं चाहिए होती है। वो प्लेस लेती है whether it can take place whether a medium is present or not वो प्लेस ले सकती है चाहे मीडियम प्रेजेंट हो या ना हो। हम जो है ना बैठते हैं फ्रंट में सामने रूम हीटर के we get heat हम हीट मतलब गर्म से हो जाते हैं इस प्रोसेस के द्वारा। आ हॉट यूटेंसिल जो हॉट गर्म बर्तन होता बर्तन होता है ना kept away from the flame उसे मतलब कि दूर रखा जाता है फ्लेम से ठंडा होने के लिए as transfer as it transfer heat to the surroundings और जो होता है ना ट्रांसफ़र होती है हीट उसके आसपास रेडिएशन के द्वारा हमारी बॉडी भी ऐसे ही है। तो gives heat to the surroundings heat दो आसपास और रिसीव करो हीट रेडिएशन के द्वारा। All hot bodies radiate heat जो सारी हॉट बॉडीज़ होती है ना, वो रेडिएट करती हैं हीट को। जब ये हीट फॉल होती है ना, कुछ ऑब्जेक्ट्स पर a part of it is reflected और जो आ, मतलब उसके अलावा जो है वो रिफ्लेक्ट हो जाती है। A part is absorb and a part may be transmitted और the temperature of the object increases due to the absorb part of the heat जो टेम्परेचर होता है ना ऑब्जेक्ट का वो बढ़ जाता है एब्जॉर्ब पार्ट हीट के जो एब्जॉर्ब पार्ट होता है उसमें बढ़ जाता है। क्यों why are you advised to use an umbrella when you go out in the sun क्यों आप एडवाइस देते हो इस्तेमाल करें हम लोग मतलब अम्ब्रेला जब हम लोग घर के बाहर सन बाहर जाते हैं सन में। Kinds of clothes we wear in summer and winter वो काइंड्स ऑफ़ क्लोथ्स हैं जो हम पहनते हैं समर और विंटर में। अब हम लोग नेक्स्ट पार्ट में देख लेंगे, बहुत बड़ा वीडियो हो गया है ट्वेंटी थ्री मिनट्स का। So thanks for watching.